ओके तो वीडियो शुरू करने से पहले तुम यह वाला वीडियो देखा हो वरना शायद ही तुम्हें कुछ समझ आएगा जिसका मतलब कश्मीर अभी पूरी तरह से इंडिया का पार्ट माना चाहेगा और लोग इससे बहुत ही खुश है क्योंकि कश्मीर के लोग को भी उतना ही फ्रीडम मिलेगा अपसे जितना इंडिया के हर नागरी को मिलता है जैसे आधार कार्ड वगएरा इस्यू हो जाएंगे और बाकी सब बहुत सारे फैसिलिटिस मिल जाएंगे और बहुत लोग तो इस बात से भी खुश है कि अभी जम्हु एंड कश्मीर में जह उन लोग का घर वगएरा खरीद सकते मतलब बोल सकते तो बहुत जनकुश है मतलब मेरे कैलकुलेशन के हिसाब से कश्मीर को भी अपसे इंडिया के बाकी स्टेट जैसा ट्रीट किया जाएगा अब हर जगा लिटरली हर जगा यूट्यूब इंस्टा फेस्बूक सब जगा मोदी जी और अमिशा की तो भाई लोग तारीफ करते हुए नहीं थक रहे इनफेक्ट मेरी एरिया की बात पकड़ो अब हमारे एरिया में तो भाई माही भाई की भी भाई तारीफ करते हुए नहीं थगरे लाइक हमारे धोनी भाई लखी है जैसी आर्मी जॉइन किये वैसी इतने सालों का जो काम नहीं कर पा रहे थे सरकार अब गर दिखाया अब लाइक सीरियसली भाई यार कुछ तो क्रेडिट दे दो इननों को मतलब क्या चल रहा है यार अब सब कुछ साइच चल रहा था लिटरली सब कुछ साइच चल रहा था एक दिन क्या हुआ मतलब कल या परसो क्या हुआ मैं घूमते गामते यूट् इसकेट भी काहे का, मैं तो बोलूँँगा, भाई, 10 भी नहीं, literally 10 भी नहीं, जहां पर स्रुम्हें सिर्फ कच्च्चा मिलेगा, तुन्हें पता होगा, मैं हमेशा वीजियो के एंडिंग में बोलता हो कि मैं इससे हेट नहीं करता हो, लेकिन मैं खुद बोल रहा हूँ कि यह एक पहला चैनल है जिससे मैं सबसे जादा हेट करता हूँ literally मैं खुद हेट करता हूँ मतलब यूट्यूब में एक ही चैनल है जिससे मैं हेट करता हूँ और वो है ये अब इस मैडम ने वीडियो बनाया मुझे कोई तकलिव नहीं भाई तुम्हारा चैनल तुम कुछ भी करो मुझे क्या बट इन मैडम ने क्या क्या फिर से लोग को भड़काने की कोशिश क्या लाइक, मोधी जी को वापिस से इन्वाल्व किया, उस पुलवामा एटक के भारे में वापिस से बात किया गया और उस चीज के बारे में, जो cold war टाइप छिड गएती है पाकिस्तान और इंडिया के बीच में, वापिस से उस चीज को उखाडा गया लाइक, वोई गड़े हुए मुरदे को उखाड़ेने की कोशिश किया, जो चींगारी आइस्ते आइस्ते बुझ रही थी, उसमें पेट्रोल ठालने की कोशिश कर रही थी मैडम अच्छा एक बात बताओ, ये इंडियन और मुस्लिम अलग-अलग बोल की क्या साबित करना चाहते हो मैडम एक तो रद्धी भर का नौलेज तुमको है नहीं, और ग्यान ऐसे पेलेंगी जैसे आईसाक नियूटन और अलबर्ट आइंस्टाइन का ट्यूशन टीचर हो और मुझे एक बात बताओ, ये क्या लगा रखा है बे, मोधी ने इसको मरवाया, मोधी जी ने इसको मरवाया, बॉम बलाश में हमारे मुस्लिम भाई बैयनों को मरवाया हिंदू हो या मुस्लिम, सारे इंडियन है, और कौन बेवकू प्राइम मिनिस्टर होगा, जो खुद के ही लोगों को मारेगा और सबसे पहली बात, तुम होते कौन हो यार, हमारे लोगों की आजादी के बारे में बात करने वाले अब कुछ इंडियन्स है, जो मोदी जी से थोड़े खफा है, नाराज है, कॉज देर नोड बंदी है, जी एस्ट अन ओल, ठीक है यार, जाय है बनता है अब इसका मतलब यह नहीं कि उन लोग इस बात से एगरी करेंगे, कि मोदी जी ने हमारे लोगों को मारा है, ठीक है ना तुम लोग में हमारी Bollywood movies देखके हमें उसके कहानी सुनाओगे, तो हैसा थोड़ी ना चलता है, हमारे इंडियान जनता पागल थोड़ी है, जो यह सब बात को एगरी कर देंगे और तुम तो पाकिस्तान ही हो ना, तुम तो पाकिस्तान में रहती ने हो, पूर्टुगाल में रहती हो ना, हाँ पूर्टुगाल में रहती हो ना, फिर यह सब चीजों में टांकी उड़ा रही हो, देखो, हमारे इंडिया में ना, हिंदू हो, मुसल्मान हो, या फिर क्रि यूनिटी भी है तो यह सब देखने के लिए हम है ठीक है तो तुम प्लीज इस चीज़ों में टांग ना अडाओ तो ही अच्छा होगा देखो हमारा देश वर्ल्ल सेगेंड पॉपुलिटेट कंट्री माना चाता है अगर यहां पे किसी के साथ कुछ गलट ट्रीट होता है न हजारों लोग की जान चली जाती है बेगुना बच्चों की यार तभी तो तुम लोग कहीं नहीं दिखाई देते हो अगर अगर सोचों इनके कानों में भनक तक पड़ गई कि एक इंडियन मुस्लीम की जान चली गई उसमें से तो भाई जंडा उठा के आ जाएंगे कि तो वो हैं सिर्फ इंडियन अगर वो हिंदू हैं मुसलिम हैं तो वो उनका सिर्फ रिलिजियन हैं बाकि अगर तुम कोई भी मुसलिम हो या हिंदू को देखोगे न तो they are very proud to be said that we are इंडियन कोई भी बेवकुफ खुद को पहला हिंदू या मुसलिम नहीं बोलेगा सबसे पहले हमारा देश उसके बाद धरम और तुम यह जो हमारे मुसलिम भाई बेनों को भड़काने की कोशिश कर रहे हो ना एक बात समझ लो तुम यह बहुत ही गलत कर रहे हो और रही बात आर्टिकल 370 and 35a की तो यह सही हुआ की गलत यह कहने के लिए मैं बहुत ही छोटा हू मैं तो बस एक नॉर्मल बंदा हूँ जो सिर्फ फन परपस के लिए विडियोस बनाता है लेकिन जब ही माहल थोड़ा सा बिगड जाता है तो कभी कभार कुछ मन बुद्धियों को रिपलाई देना जरूरी है तो एंड तक यही कहना चाहता हूँ इंडियन हिंदू हो या अचाहिए वो इंडियन मुस्लिम सारे इंडियन से अपने देश में शान से रहते अगर कुछ प्रॉब्लम होता भी है न तो उसके लिए हमारे लोग है हमारे सरकार है तो भेतर यही होगा हमारे आपसी मामलों में ना ही पड़ो तो इसके साथ आज का वीडियो यहीं समापत होता है और वीडियो खतम होने से पहले वो रेगुलर वाला बकवास कर लेते हैं लाइक अगर वीडियो पसंदा है तो लाइक करो और तुम लोग मेरी बात से सहमत हो कि खुद को हिंदू और मुसलिम बोलने से पहले खुद को इंडियन बोलते हो तो शेर करो और कमेट करके बताओ कि तुम्हारा इस वीडियो के बार में क्या ओपिनियन है अबाट था 370 अर्टिकल और अगर तुम यहां तक देख रहे हो और तुम यह वीडियो पसंदा है तो सब्सक्राइब करो यार चैनल को और बाजू में घंटी हुआ हुआ है